हाय एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे रुद्रपुर के इंडस्ट्रियल एरिया सिडकुल के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सिडकुल में अभी कौन कौन सी कंपनीज हैं, उन कंपनीज में स्टार्टिंग सैलरी क्या है, यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है और यहाँ पे कितने घंटे की शिफ्ट रहती है। तो पहली कंपनी है डाबर, जिसमें सिर्फ बॉयज़ अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे गर्ल्स के लिए वैकेंसीज नहीं है। यहाँ पे आठ घंटे की तीन शिफ्ट चलती है, सुबह छः बजे से दिन के दो बजे तक, दो बजे से रात के दस बजे तक और रात के दस बजे से अगले दिन सुबह छः बजे तक। यहाँ पे कोई भी अप्लाई कर सकता है, चाहे आपने टेंथ किया हो या फिर आपने ट्वेल्थ किया हो। यहाँ पे जो स्टार्टिंग सैलरी है आठ घंटे की और महीने में छब्बीस दिन की, वो है नौ हज़ार रुपये। इन नौ हज़ार रुपये में आपको कैंटीन या फिर ट्रांसपोर्ट की कोई फैसिलिटी नहीं मिलती है। अगली कंपनी है टाइटन, जहाँ पे बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों की लिए वैकेंसीज आती है। तो यहाँ पे बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो वैकेंसीज आती है वो सिर्फ सिक्स मंथ्स के लिए आती है। अगर आप यहाँ पे जॉब करते हैं तो आपको सिक्स मंथ्स बाद या तो आपको फुल टाइम रख लिया जाएगा या तो फिर आपको निकाल दिया जाएगा। अगर आप 18 प्लस हैं, चाहे आपने टेंथ किया हो या फिर आपने ट्वेल्थ किया हो, यहाँ पे कोई भी अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे भी आठ घंटे की शिफ्ट होती है और महीने में छब्बीस दिन आपको काम करना होता है। महीने में छब्बीस दिन काम करने का आपको यहाँ पे स्टार्टिंग सैलरी दिया जाता है ग्यारह हज़ार रुपये। अगली कंपनी है britannia. britannia में भी बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। आठ घंटे की शिफ्ट चलती है, आठ घंटे की शिफ्ट और महीने में छब्बीस दिन काम करने का आपको यहाँ पे मिलता है इन हैंड एटी सेवन हंड्रेड rupees. अगली कंपनी है टीवीएस श्री चक्रा लिमिटेड। यहाँ पे टेन प्लस टू वाले जॉब नहीं कर सकते। यहाँ पे जॉब करने के लिए एटलीस्ट डिप्लोमा होल्डर होना जरूरी है। यहाँ पे भी आठ घंटे का शिफ्ट होता है और महीने में छब्बीस दिन आपको काम करना होगा। उस पर आपको जो इन हैंड सैलरी दिया जाता है वो है दस हज़ार रुपये। अगली कंपनी है nestle, जिसमें आठ घंटे की शिफ्ट का जो इन हैंड सैलरी है वो है नौ हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसमें आपको लंच की फैसिलिटी भी मिलती है। अगर आप यहाँ पे ओवर टाइम करती हैं तो ओवर टाइम का आपको डबल पैसा मिलता है, लेकिन जो ओवर टाइम होगा वो भी आपकी शिफ्ट जितना ही होगा। अगर आप आठ घंटे की शिफ्ट कर रहे हैं तो आपका ओवर टाइम भी आठ घंटे का होगा, लेकिन उसके लिए आपको आपकी पर डे की डबल सैलरी दी जाती है। यहाँ पे भी छब्बीस दिन का काम रहता है, लेकिन अगर आप छब्बीस दिन रेगुलर काम करते हैं, अगर आप छब्बीस दिन डेली ऑफिस जाते हैं तो वहाँ पे आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा दिए जाते हैं आपकी सैलरी के साथ अटेंडेंस अवार्ड के तौर पे। यहाँ पे भी तीन टाइम की शिफ्ट चलती है, छः से दो, दो से दस और दस से छः। अगली कंपनी है वोल्टास, जिसमें स्टार्टिंग सैलरी है दस हज़ार नौ सौ रुपये। यहाँ पे दो शिफ्ट चलती है, सुबह आठ बजे से चार बजे तक और रात के आठ बजे से सुबह के चार बजे तक। अगर आप यहाँ पे ओवर टाइम करते हैं तो यहाँ पे आपको ओवर टाइम का पर घंटे का एक सौ पाँच रुपये मिलता है। अगली कंपनी है फोनेक्स इंजीनियरिंग। यहाँ पे सिर्फ बॉयज़ ही अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे गर्ल्स के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है। चाहे आप टेंथ पास हो या फिर आपने ट्वेल्थ किया हो या फिर आपने आईटीआई किया हो, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे टेन प्लस टू के लिए जो स्टार्टिंग सैलरी है वो है दस हज़ार पाँच सौ रुपये और अगर आपने आईटीआई किया है तो यहाँ पे आपकी जो इन हैंड सैलरी है वो है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये और अगर आपने डिप्लोमा किया है तो उसमें आपकी इन हैंड सैलरी है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। अगर आप यहाँ पे ओवर टाइम करते हैं तो ओवर टाइम अगर आप करते हैं तो यहाँ पे आपकी बारह घंटे की शिफ्ट होती है।
उसमें आपका जो मंथली सैलरी बनता है वो पंद्रह हज़ार रुपये तक बन जाता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगा अगर आप रुद्रपुर में जॉब करना चाहते हैं या फिर आप जॉब ढूंढ रहे हैं। अगर आप किसी और लोकेशन पे ऐसी कुछ वीडियोस चाहते हैं जहाँ पे हम उस एरिया की कंपनीज के बारे में आपको डिटेल्स बताएं तो प्लीज़ हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में।